Hey guys welcome back to my channel. So आज का वीडियो है पूरा डार्क लिप के ऊपर। सो गाइस मेरा एक टाइम पे डार्क लिप था, अभी भी है, ऐसा नहीं है कि मेरा अभी डार्क नहीं पूरा पिंक हो गया है, ऐसा तो कुछ है नहीं। बिकॉज uh, हम लोग सब कुछ चेंज कर सकते हैं, अपने जेनेटिक को चेंज नहीं कर सकते हैं। और मैं डस्की ब्राउन स्किन टोन की हूँ, सो मेरा मम्मी पापा भी है, सो मुझे ये बात का तो ध्यान रखना पड़ेगा सबको ही कि हम लोगों का जो जेनेटिक है वो भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है डार्क लिप में। और साथ ही साथ ये सारी चीज़ भी है कि हम लोगों का लाइफस्टाइल, जैसे कि स्मोकिंग हो गया वगैरह वगैरह बहुत सारा चीज़ है, तो वो सारे चीज़ भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट करता है। सो गाइज ऐसा नहीं है कि पिंक लिप हो नहीं सकता है, सबका ही पिंक लिप होता है। आप लोगों के साथ मैं टू स्टेप शेयर करूँगी, ए, तो वो आप लोग फॉलो करें। एंड होम रेमेडीज़ जो मैं आज दिखाऊंगी इसको सिर्फ यूज़ करके देखो, आप लोगों को ना अमेजिंग रिजल्ट मिलेगा guys, amazing. So dark lip अब उतना नहीं रहेगा, बट हाँ धीरे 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 आपका जाएगा। सो, आप इसको डेली अपना स्किन रूटीन में जैसे आपको फेस वॉश करते हो, मॉइस्चराइजर करते हो, वैसे ही आपको डेली अपने रूटीन में इसको भी ऐड करना है और इसके बाद इसका रिजल्ट वाव निकलेगा। सो, चलो वीडियो को शुरू करते हैं एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो।
Tip number one, hydration. Guys, dark lip का सबसे बड़ा रीज़न होता है लैक ऑफ वाटर। दिन में इतना एटलीस्ट पानी पीजिए ताकि आपका बॉडी हाइड्रेट रह सके। Tip number two, lip scrubber. ये लिप स्क्रबर बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, आपका डार्क लिप को बहुत अच्छे से लाइट कर देगा। उसके लिए चाहिए लेमन, हनी, शुगर और मलाई। मलाई घर का ही यूज़ कीजिए क्योंकि बहुत ही अच्छा उससे रिजल्ट मिलता है। मैं तो हमेशा हर एक चीज़ कोशिश करती हूँ कि घर का ही यूज़ करूँ। तो ये मैंने घर पे ही मलाई को जमाया था, तो थोड़ा सा मलाई ले लेंगे हाफ टी स्पून, उसके बाद थोड़ा सा हनी ले लेंगे और चीनी को एकदम फाइन करके इसको पीस लेंगे ताकि कोई भी मोटा दरदरा ना हो। और तीन से चार ड्रॉप लेमन डालेंगे। उसके बाद आप अपने लिप्स में इसको रोज़ अच्छे से इसको स्क्रबर कीजिए हल्का हाथ से, ताकि आपका डेड सेल रिमूव हो सके। मलाई आपका बेस्ट फ्रेंड है क्योंकि मलाई से आपका लिप मॉइस्चराइजर होता है, नरिश होता है, डेड सेल रिमूव होता है और बहुत अच्छे से स्मूथ भी करता है और बहुत अच्छे से हाइड्रेट भी करता है, पिगमेंटेशन को बहुत लाइट करता है। और शुगर में नेचुरल फैटी एसिड है, Vitamin A and C and E है, जिससे आपको बहुत अच्छे से हाइड्रेशन मिलता है, आपका डेड सेल रिमूव होता है। हनी एक नेचुरल मॉइस्चराइजर है जो आपके लिप को बहुत अच्छे से हाइड्रेट करता है, प्लम करता है और स्मूथ करता है। डार्क लिप को लाइट करने में lemon बहुत हेल्प करता है, पिगमेंटेशन को रिमूव करता है और विटामिन सी है तो बहुत अच्छे से वर्क करता है। ये स्क्रबर मुझे बहुत ही अच्छे से रिजल्ट दिया है। दो से तीन दिन आप यूज़ करोगे आपको खुद पता चल जाएगा कि आपका स्किन का टोन है, जो लिप का कलर है वो कितना अच्छे से लाइट होने शुरू हो गया है। रेगुलरिटी के साथ इसको मेंटेन करो, बहुत ही रीजनेबल है, घर पे हर एक चीज़ मिल जाता है, बहुत ही इफेक्टिव है। ज़रूर अपने रूटीन में स्क्रब को ऐड करें। Tip number three, natural lip balm for dark lip. मैंने घर पे बनाया है, ये लिप balm नहीं है, मैजिक है। लिप balm बनाने के लिए चाहिए वैसलीन का पेट्रोलियम जेली, इसको मैं हाफ टी स्पून ले लूँगी। उसके बाद मैं हाफ टी स्पून ही जितना मैंने क्वांटिटी में वैसलीन लिया है उतना ही मैं ग्लिसरीन डालूँगी। ये मैं बना रही हूँ अपने क्वांटिटी के हिसाब से, आप लोग भी इसको ज़्यादा कम कर सकते हो। और उसके बाद एक मैंने विटामिन ई का कैप्सूल डाल दिया। उसके बाद मैंने रोज़ वाटर भी एक टीस्पून ही डाला है। उसके बाद एक कस्तूरी हल्दी है, आप लोग नॉर्मल हल्दी भी यूज़ कर सकते हो। अच्छे से सबको मिक्स कर दिया, गर्म पानी किया, उसके ऊपर उस कटोरी को डाल देंगे ताकि मेल्ट हो जाए। तो मेल्ट होना जब शुरू हो जाएगा, जैसे कि देख सकते हो मेल्ट हो रहा है। अब जब मेल्ट हो जाएगा एट्टी परसेंट, उसके बाद हम लोग डालेंगे आलमंड ऑयल, कोकोनट ऑयल और ऑलिव ऑयल भी यूज़ कर सकते हो। पूरा मेल्ट हो जाने के बाद इसको कंटेनर में मैं अब सेट कर लूँगी। इसको सेट करने के लिए फ्रिज में रखना होता है आधा से एक घंटा। उसके बाद पूरा लिप balm आपका रेडी हो जाएगा, पूरा सेट हो जाता है, पूरा जम जाता है। बन गया आपका पावरफुल लिप balm जो डार्क पिगमेंटेशन लिप के लिए एकदम रामबाण जैसा काम करता है, बहुत ही अच्छा वर्क करता है। Vitamin E capsule powerful antioxidant जो आपके लिप को नरिश करता है, आपके लिप को हाइड्रेट करता है। रोज वाटर आपके लिप्स को मॉइस्चराइजर करता है, लिप्स को पिंक एंड प्लम बनाता है। टर्मरिक जिद्दी से जिद्दी डार्क पिगमेंटेशन को लाइट करने में हेल्प करता है। बहुत ही पुराना जो डार्क पिगमेंटेशन होता है वो सारे चीज़ को रिमूव करता है। तो लिप तो एक छोटी सी बात है। सो ये जो सारे चीज़ मैंने ये लिप balm में डाला है बहुत ही इफेक्टिव है, पावरफुल है डार्क पिगमेंटेशन लिप के लिए, तो ज़रूर इसको ट्राई करना, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। Number four, sun lip guard. Yes guys, जो हम लोगों ने इतना सारा टेक केयर किया उसको गार्ड करने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए एसपीएफ जो लिप बाम में है वो लगाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ताकि आपका लिप्स प्रोटेक्ट रहे सन का डैमेज यूवी रेज से और पिगमेंटेशन ना हो और हम लोग जो टेक केयर करते हैं वो भी अच्छा अपना रिजल्ट दिखा पाए। सो, कोई भी लिप बाम जो आपको सही लगे आप यूज़ करें जिसमें एसपीएफ हो ताकि आपका लिप प्रोटेक्ट रहे, हाइड्रेट रहे और प्लम और पिंक रहे।
सो गाइज आप लोगों को वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताना और वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक करना, SHARE करना, SUBSCRIBE करना और इस होम रेमेडी को ज़रूर ट्राई करना क्योंकि लिप के लिए रामबाण का जैसा काम करेगा, बहुत हेल्प मिलेगी। मुझे मिला है, आप लोगों को भी मिलेगा क्योंकि मेरा बहुत ज़्यादा पिगमेंटेशन था लिप में, बट धीरे धीरे स्लोली स्लोली मेरा बहुत अच्छे से वर्क किया है। और सबसे अच्छा चीज़ है कि इसमें हर एक चीज़ घर पे ही हम लोगों का मिल जाता है, हम लोग यूज़ कर सकते हैं और अपने हाथों से बनाते हैं। तो कोई केमिकल्स नहीं, कोई प्रिजर्वेटिव नहीं है, बहुत ही अच्छे नेचुरल तरीके से अपने लिप को, डार्क लिप को आपका पिंक हो जाएगा। तो चलो फिर मिलूंगी मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोगों को बहुत सारा प्यार, बाय।